Hey everyone, आज हम बात करेंगे hubdoc की। सो hubdoc एक टूल है जिससे हम hubdoc में जो भी इनवॉइस वगैरह है वो अपलोड करेंगे एंड हम डायरेक्टली पब्लिश कर सकेंगे इन xero. ओके, सो यहाँ मैं जो भी अपलोड करूँगा वो मैं xero में एंट्री वगैरह डायरेक्टली पब्लिश कर सकूँगा इधर से। सो, मैंने xero में एक कंपनी ओपन की है पी क्यू आर लिमिटेड करके, एंड ये हमारे hubdoc का बेसिक डैशबोर्ड है। नाउ यहाँ देख, देख सकते हैं कनेक्ट टू xero मीन्स मेरा xero के साथ इंटीग्रेशन हो गया है। आप QuickBooks के साथ भी कर सकते हैं, बिल डॉट कॉम के साथ भी कर सकते हैं इंटीग्रेशन। फॉर इंटीग्रेशन मैं यहाँ क्लिक करूँगा, यहाँ एक ऑप्शन है इंटीग्रेशंस का। So as you can see Xero के साथ मेरा ऑलरेडी इंटीग्रेशन हो गया है। ओके, इंटीग्रेशन नॉर्मल प्रोसेस है, उसमें कुछ करना नहीं है आपको, सिर्फ, अ, जो भी आपकी कंपनी है xero की वो सिंपली सिलेक्ट करनी है। ओके, xero में लॉगिन करना पड़ेगा। फाइन। अब सिंपली मैं यहाँ अपलोड डॉक्यूमेंट का ऑप्शन है वहाँ मैं अपलोड करूँगा। यहाँ दो ऑप्शन मिलेंगे। अगर आपके पास सिंगल अलग अलग पेजेस है, ओके, तो आप यहाँ फर्स्ट ऑप्शन सिलेक्ट कीजिए एंड मल्टीपल पेजेस है, एक ही फाइल में मल्टीपल पेजेस, तो आप सेकंड ऑप्शन सिलेक्ट कीजिए। फाइन। मैं यहाँ अभी फर्स्ट ऑप्शन सिलेक्ट करूँगा। मैं आपको एक इनवॉइस यहाँ अपलोड करके एंड पब्लिश करके दिखाऊंगा। सो मैं ब्राउज़ करूँगा एंड मेरा जो भी पीडीएफ फाइल है वो मैंने सिलेक्ट कर दी एंड वो अपलोड भी यहाँ हो गया। नाउ जैसे अपलोड हो जाएगा आपको ऐसी एक डिस्प्ले आएगी, एज यू कैन सी यहाँ इनवॉइस का नाम एंड वगैरह यहाँ प्रोसेस हो रहा है अभी। नाउ मैंने जो भी इनवॉइस अपलोड किया है वो अभी आपको दिख रहा है यहाँ। फाइन, ओके। सो अब यहाँ ऊपर देखें तो अलग-अलग ऑप्शंस है, टोटल पाँच, like all, processing, review, failed and archive. तो आप अपलोड करेंगे जो भी प्रोसेस होंगे वो सब प्रोसेसिंग में जाएंगे एंड पब्लिश के लिए रेडी होंगे तो वो रिव्यू में जाएंगे, आपको रिव्यू करके पब्लिश करना पड़ेगा। अगर अपलोड करते वक्त due to some visibility proper अगर नहीं होगी आपके इनवॉइस में, डॉक्यूमेंट प्रॉपर रीड नहीं कर पाएगा तो वो फेल में चला जाएगा एंड पब्लिश करने के बाद सब आर्काइव में चला जाएगा। अब यहाँ मैंने एडिट पे क्लिक किया, एज यू कैन सी यहाँ जो भी बेसिक डिटेल है वो ऑटोमेटिकली फेच कर ली है सॉफ्टवेयर ने, just like supplier name, invoice date, due date, total amount, tax rate. And यहाँ डॉक्यूमेंट टाइप में मैं सिलेक्ट करूँगा कि ये क्या है, आइदर परचेज इनवॉइस है, स्टेटमेंट है, रिपोर्ट है, क्रेडिट नोट है। ओके, यहाँ से मैं मार्क एज पेड भी सिलेक्ट और अनसिलेक्ट कर सकता हूँ। ओके, एक बार जो भी इंफॉर्मेशन है आपको एक बार सिर्फ मैच करनी है एंड आप मॉडिफाई भी यहाँ से कर पाएंगे। अब ये मैंने अभी तक कॉन्फ़िगरेशन नहीं किया, सो ये वन टाइम आपको करना पड़ेगा। Publish as purchase, fine. तो आफ्टर स्टेटस में awaiting approval, awaiting payment draft. अगर आप xero यूज़ करते होंगे तो आपको पता होगा ये तीन ऑप्शंस कहाँ आते हैं। फाइन। एंड कॉन्टैक्ट में जो भी xero में सप्लायर अवेलेबल होंगे वो यहाँ मुझे दिखेंगे। सो मैं यहाँ सप्लायर ज़ीरो ज़ीरो वन सिलेक्ट करूँगा।
मैं आपको एक बार मेरा परचेस की डिटेल दिखा दूँ कि मैंने अभी तक कितना परचेस किया है। तो देखिए अभी एक ही बिल है छः सौ रुपये का फ्रॉम सप्लाई ज़ीरो ज़ीरो वन। अब मैं दूसरा बिल भी यहाँ से सिलेक्ट करूँगा। Then after line item, single और multiple. As you can see हमारे इनवॉइस में एक ही लाइन आइटम है तो मैं यहाँ सिंगल सिलेक्ट करूँगा। अकाउंट कोड में कौन सा लूँगा, इधर एक्सपेंस रहेगा तो एक्सपेंस या सी ओ जी एस में सिलेक्ट करूँगा। फाइन। एंड डिस्क्रिप्शन अगर मुझे एंटर करना है so I can enter from here. एक बार मैं सब डिटेल्स चेक कर लूँगा एंड उसके बाद मैं सिंपली PUBLISH पे क्लिक कर दूँगा। जैसे ही PUBLISH पे क्लिक करूँगा जो भी रिव्यू में डॉक्यूमेंट्स थे हमारे वो आर्काइव में चले जाएंगे, as you can see here. Fine. अब मैं xero में जाता हूँ, यहाँ सिंपली मैं रिफ़्रेश करता हूँ एक बार। तो देखिए पहले हमारा एक बिल था, दो बिल टोटल हो गए हैं। ओके, मैं यहाँ क्लिक करूँगा सप्लायर पे, तो देखिए यहाँ जो भी डॉक्यूमेंट हमने अपलोड किया था hubdoc में वो भी यहाँ ऑटोमेटिकली आ जाएगा। ओके, एंड जो भी डिटेल वगैरह फिल की थी उस तरीके से प्रॉपरली यहाँ एंट्री हमारी हो गई। फाइन। अगर आप मॉडिफाई करना चाहो फिर भी तो आप यहाँ से इजीली कर सकते हो एंड आप डॉक्यूमेंट यहाँ से भी देख सकते हैं। फाइन, पीडीएफ एक फाइल है। ओके, सो इस तरीके से आप hubdoc से xero में डॉक्यूमेंट PUBLISH कर सकते हैं। अब मैं आपको एक बार दिखा दूं, यहाँ से आप राइट क्लिक करेंगे तो आप डॉक्यूमेंट वगैरह डिलीट भी कर पाएंगे। ओके, एंड अगेन आपको कुछ अपलोड करना है तो सिंपली आपको अपलोड्स पे क्लिक करना है एंड जैसे पहले डिस्प्ले थी वैसे आ जाएगी। So in this manner you can use hubdoc with Xero. So this is for today. Thanks for watching. Kindly like the video and subscribe the channel. Thank you.